नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका कक्षा 10 हिंदी के महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर टॉपिक में। दोस्तों इससे पहले हम एक वीडियो कंप्लीट कर चुके हैं और उसमें हम लगभग ये सारे टॉपिक कंप्लीट कर चुके हैं, यानी कि चार पांच इंपॉर्टेंट टॉपिक हम हिंदी के कंप्लीट कर चुके हैं। ठीक है, मैंने पहली वाली वीडियो में लगभग ये सारी चीज़ें करवा चुका था। सबसे पहले मैंने जे अनुच्छेद लेखन बताए थे कि क्या पढ़ना है, पत्र लेखन, अपठित बोध, कृतिका भाग टू के मैंने सभी क्वेश्चन करवा दिए हैं और भाषा बोध भी मैं पूरा कंप्लीट करवा चुकूँ चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखा है तो आप उसको देख सकते हो। ठीक है, अब आज क्या पढ़ने जा रहे हैं उसको देखिए ध्यान से। और दोस्तों अगर आप इसको पढ़ लेते हो, मैं गारंटी दे रहा हूँ आपका एक भी नंबर का बाहर नहीं जाएगा। तो इसलिए ध्यान से पढ़ना है, क्या क्या पढ़ना है मैं सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको बता रहा हूँ। ठीक है, चलिए, और लास्ट तक देखना है आपको। ठीक, चलिए, और देखिए मैं अगर आपको बता दूँ तो ये मेरे पास है परीक्षा अध्ययन, ठीक है, और ये मेरे पास है परीक्षा बोध। मैं सब इन दोनों में से आपको जो भी इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं वो सभी मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, और अगर मैं नंबर की बात करूं तो देखिए ये लिखा है क्षितिज भाग टू काव्यखंड, इसमें से सत्रह नंबर का आना है। कितने का आना है? सत्रह नंबर का। और ये आना है काव्यबोध, काव्यबोध आना है आपका दस नंबर का, और ये है आपका क्षितिज भाग टू सत्रह नंबर का। ठीक है, इसमें से ये क्षितिज भाग टू है, इसमें से सबसे पहले हम करेंगे लास्ट की चीज़ें। देखिए क्या करेंगे, सबसे पहले करेंगे जे वाले कवि परिचय। कवि परिचय में कौन कौन से कवि परिचय पढ़ना है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ठीक है, चलिए देखें कवि परिचय आपको कौन कौन से पढ़ने हैं, देखिए ध्यान से। जैसे जे लिखा है सूरदास, ठीक, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें बता रहा हूँ, वो जो दो हज़ार तेईस में पूछा भी गया है। ठीक है, चार नंबर में पूछा जाएगा। अगला है आपका, सॉरी चार नंबर में नहीं आता, दो में आने लगा है जी। देखिए कैसा आएगा, जे लिखा है सूरदास अथवा नागार्जुन की काव्यगत विशेषताएं निम्न बिंदुओं पर लिखिए। काव्यगत विशेषताएं, दो रचनाएं लिखिए इनकी, और भाव पक्ष लिखिए, और दो विशेषताएं लिख दीजिए कुछ भी। तो इसका आंसर देखिए जे दे रखा है। सबसे पहले तो इसकी रचनाएं क्या है, रचनाएं आप तीन रचनाएं दी, आप तीनों कर लो। ओके, अब आता है भावपक्ष। तो भावपक्ष यानी कि बादशाह वर्णन, यानी कि काव्यगत विशेषताओं में क्या आएगा, भावपक्ष। वात्सल वर्णन से मतलब क्या है, इन्होंने बच्चों के ऊपर बहुत ज़्यादा यानी कि भगवान कृष्ण के बाल रूप पर बहुत ज़्यादा लिखा हुआ है। दूसरा इन्होंने लिखा है श्रृंगार वर्णन, ठीक है, तो ये लिखा है, आप इनमें से कोई भी दो विशेषताएं कर लीजिए, इतनी दे रखी है। ठीक है, एक कला पक्ष है, कला पक्ष पूछा नहीं गया, भाव पक्ष पूछा गया तो भाव पक्ष आप लिख देना, कला पक्ष पूछे तो आप कला पक्ष लिख देना। अब आता है साहित्य में स्थान, लिखना हो तो लिख देना, पूछा नहीं है तो नहीं लिखना है। ठीक है, दो नंबर में वैसे ही आना है तो आपको उतना ही लिखना है। अब आता है तुलसीदास, क्योंकि तुलसीदास देखिए दो हज़ार बाईस में पूछा गया था, तेईस में नहीं आया तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनता है जी, रिपीट होगा इस बार। ठीक है, इसमें से क्या पढ़ना है आपको, वही दो रचनाएं, भाव पक्ष की दो विशेषताएं और कला पक्ष की दो विशेषताएं। ठीक है, दो दो कर लेना कोई भी।
और एक करना है आपको जयशंकर प्रसाद की, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें भी वही करना है आपको, दो रचनाएं, भाव पक्ष की दो विशेषताएं और आपकी कला पक्ष की दो विशेषताएं, आप कोई भी कर लीजिए, जैसे अलंकार और जैसे छंद, इन्होंने कौन से अलंकार का प्रयोग किया है, कौन कौन से छंद का प्रयोग किया है, ठीक है। भाव पक्ष में क्या कहा जाता है, जैसे इन्होंने किस भाव से लिखा है कविताओं को, ठीक है, तो सब समरसता का संदेश दिया है, छायावाद के जनक माने जाते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट आपका देखिए सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, इनकी भी आपको रचना याद कर लेना है। और भावपक्ष दो प्रकृति चित्र, यानी कि प्रकृति के बहुत ज़्यादा प्रेमी कवि हैं जी, भक्ति एवं दर्शन के। कला पक्ष में आप इनकी भाषा याद कर लेना, कौन सी भाषा इन्होंने लिखी है और कौन सी शैली में लिखी है, बस इतना सा याद करना है, ठीक है। नागार्जुन वाला तेईस में आया था, ये रिपीट नहीं होगा इस बार, ठीक। तो आप तो कोई भी दो कर लीजिए। अब इनके बाद क्या है, देखिए जैसे परिचय हो गए, इनमें से कुछ ओटी बना के पूछते हैं वो, तो ओटी किस तरीके से आना, महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो परीक्षा देना है आपकी, उसमें जब बाद में टॉपिक दिया है तो इसमें आपको सारी ये याद कर लेना है, इनमें से पूछा जाएगा, ठीक है। देखिए तेईस में जो पूछा गया था तुलसीदास की रचना है सूरसागर, विनय पत्र का, झरना गीत का, तो इनमें से आपको बताना था, तो ठीक है कौन सी है, विनय पत्र का है इसमें, है ना। बाईस में देखिए जो पूछा गया था सूरसागर के रचनाकार हैं, तो अपन को पता है सूरदास जी हैं। तो इस तरीके से जे आप पूरी पढ़ के जाओगे मेरे हिसाब से, ठीक है। इनको मैं बताते चल रहा हूँ, आप इनको पढ़ते जाना, ठीक है। ये कुछ देखिए सोलह आपको बहुविकल्पीय क्वेश्चन दिए, फिर आपके खालिस्तान आते हैं तो खालिस्तान भी इसमें से बनता है, लगभग एक दो खालिस्तान बनते हैं। तेईस में जो पूछा भी गया था सूरदास के गुरु थे, ठीक है, तो जे इसके आंसर क्या थे, सूरदास के गुरु वल्लभाचार्य थे, जे दे रखा है, जे सभी खालिस्तान दे रखे, इनके जे आंसर दे रखे, जे आपके सत्ता सत हैं। दो हज़ार बाईस में जो पूछा गया था साहित्य लहरी तुलसीदास की कृति है क्या, तो बिल्कुल गलत है, नहीं है साहित्य लहरी इनकी, ठीक है, सत्य है। और जे है आपके सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, देखिए यहाँ से आपके जे सभी के आंसर दे रखे हैं, जे आपकी जोड़ी है, देखिए एक खालिस्तान में आया, एक जो बहुविकल्प में आया, एक जोड़ी में भी आ गया तेईस में। तो क्या है कामायनी, यानी कि किसकी है, सूर्यकांत, जिनकी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की क्या है, तो ये आपको मिला लेना है, ठीक है, ये पूछा गया है तेईस में, और जी एक वाक्य में उत्तर है, तो इनको भी आप एक बार पढ़ के जाना। देखिए लास्ट टाइम पर जो भी आपकी स्ट्रेटजी होगी पढ़ाई की, आपको सबसे मेन होता है कि क्या पढ़ना है। अब हमारे पास मुश्किल से चार दिन बचे हैं, क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है वो आपके लिए मायने रखता है अब, ठीक है। और जो इनके आंसर दे रखे हैं सबके, सबके मिला लेना आप, ठीक है, ओके। अब देखिए इसी में क्या चीज़ है, भाव अर्थ संदर्भ प्रसंग भावार्थ काव्य सौंदर्य, तो यानी कि इसका कवि का फिर आपको क्या पढ़ना है, ये दे रखा है आपका। अगर परीक्षा अध्ययन है तो देखिए अध्याय टू में से ये आपके आते हैं काव्यखंड, परीक्षा उपयोगी पद्यांशों के संदर्भ प्रसंग एवं भावार्थ। तो इनमें से आपको क्या पढ़ना है, देखिए ध्यान से ये लिखा है उदो हो तुम बड़ भागी, यानी कि ये आपको इस तरीके से कविता दे रखी होगी, है ना, और फिर आपका इस तरीके से एक कविता के बाद फिर इसका संदर्भ लिखना होता है। संदर्भ में क्या लिखना होता है कि यह पद हमारी पाठ्यपुस्तक के पद पाठ से लिया गया है, यानी कि यह हमारी पाठ्य पुस्तक के कौन से पाठ से लिया गया है ये लिखना है आपको। इसके कवि कौन है, बस इतना सा लिखना है, ठीक है। अब प्रसंग, इसमें जो इस पद में बात चल रही है जिस प्रसंग के बारे में, यानी कि जहाँ जैसी बात चल रही है उसमें आपको लिखना है। तो इसमें क्या चल रहा है, कृष्ण के द्वारा भेजे गए उद्धव से गोपियां कहती हैं कि तुम तो बहुत भाग्यवान हो जो कृष्ण के पास रहकर भी उनके प्रेम में बंध नहीं पाए। अब इसका आपको भाव अर्थ लिख देना होता है कि गोपियों का भाव क्या था, किस भाव से वो लिख रही थी। काव्य सौंदर्य, तो काव्य सौंदर्य में क्या किया जाता है, जैसे उसकी सुंदरता लिखी जाती है। प्रेम से अछूते उद्धव पर गोपियों गोपियां व्यंग्यात्मक प्रहार कर रही हैं, अनुप्रास रूपक अलंकार तथा ब्रज भाषा का प्रयोग किया जा रहा है इसमें, है ना। तो काव्य सौंदर्य मतलब कविता की सुंदरता किस तरीके से बढ़ती है, तो वो इन कुछ जैसे अलंकार का प्रयोग कर देते हैं, कभी कोई दोहा का प्रयोग कर देते हैं, इस तरीके से, ठीक है। अब जैसे जे है तेईस में पूछा गया था जे वाला, देखिए हमारे हरी हारल की ललकार, यानी कि जे आपको पढ़ लेना है, ठीक है। और संदर्भ आपको उसी प्रकार से लिख लेना है। देखो ध्यान से, संदर्भ यही है क्योंकि उसी पार्ट से है तो संदर्भ में कुछ नहीं चेंज होगा, प्रसंग में चेंज हो जाएगा। अपनी प्रेम भावना को प्रकट करते हुए गोपियों ने कहा कि हम कृष्ण के प्रेम के बिना जीवित नहीं रह सकते, ठीक है। फिर इनमें इसका अर्थ दे रखा है और जे वाला है, देखिए ध्यान से, जे आपका काव्य सौंदर्य दे रखा है, तो आपको इनको पढ़ के जाना अच्छे से, ठीक है। अब आता है राम लक्ष्मण परशुराम संवाद, ये भी इंपॉर्टेंट है, है ना, इसमें से भी आपसे पूछा जा सकता है। अब इसके रचयिता कौन है, तुलसीदास जी है, ठीक है। तो संदर्भ इन्हीं के साथ रहेगा। देखिए ध्यान से, इसमें संदर्भ क्या हो गया, यह पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक के राम लक्ष्मण परशुराम संवाद, पाठ का नाम क्या है, राम लक्ष्मण परशुराम संवाद नामक पाठ से लिया गया है, इसके कवि तुलसीदास जी है। प्रसंग आपको उसी के बारे में लिखना, किस बारे में चर्चा चल रही थी, भावार्थ हो जाएगा। और काव्य सौंदर्य में क्या है, क्रोधित परशुराम के प्रति राम का विनम्र उत्तर है, किंतु लक्ष्मण तीखे प्रहार करते हैं। अनुप्रास, उपमा अलंकार तथा अवधि भाषा का प्रयोग है। क्लियर है, तुलसीदास जी ने पूरी रचना ही अवधि भाषा में लिखी है, ठीक है। और इस प्रकार से आप इनको देखते जाना, जो भी इसमें परीक्षा दिन में दिया है सब पढ़ के जाना, ठीक है। एक आता है तीसरे नंबर पर आत्मकथ। तो आत्मकथ में देखिए ये तेईस में आया था, है ना। अगर मैं आपको पेपर में बताऊं तो देखिए ध्यान से, देखिए तेईस में जे आया था, तीन नंबर में आता है, आपको पता होना चाहिए। एक तो जे आया था हमारे हरी हरी की लकड़ी, मन क्रम बचन नंद नंदन और यह दरण कर पकड़ी, है ना, जे वाला एक जे आया था, मधुप गुनगुना कर कहा कह जाता कौन कहानी है अपनी, है ना, इस तरीके से तीन नंबर में आया था। देखिए जे दे रखे तीन नंबर। अब मैं अगर आपको बात करूँ तो देखिए जे वाला मैं बात कर रहा था, जी तीन नंबर में आया था तेईस में, ठीक है। तो इसका प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक के आत्मकथ पाठ से लिया गया, इसके कवि जयशंकर प्रसाद हैं। सीधी सी बात है, आपको संदर्भ में क्या करना है, एक तो कवि का नाम होना चाहिए याद, और कौन से पाठ से लिया गया वो याद होना चाहिए। प्रसंग आप लिख ही लोगे, उसके बारे में दे रखा है, भावार्थ आपको लिखना है, ठीक है। अब इसमें से इंपॉर्टेंट एक जे है उज्ज्वल वाला, तो इसको पढ़ लेना। एक जे है छोटे से जीवन को कैसे, ठीक है, इस तरीके से। अब आता है एक नेक्स्ट सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी का, तो इसमें से मैं आपको अगर मोस्ट की बात करूँ तो आपका इधर आ जाएगा जी है, विकल विकल उन्मत्त थे उन्मत्त, है ना, विश्व के निदान के सकल जन, आए अज्ञात दिशा से अनंत के घन, तप धरा जल से फिर शीतल कर दो बादल कर दो, है ना। तो ये आपको संदर्भ पढ़ लेना है, प्रसंग पढ़ लेना है, ठीक है, और फिर आपको इसका आंसर लिख देना है। और दंतवृत्ति मुस्कान से आपका जे भी पूछा जा सकता है, तो इसको भी आप थोड़ा सा पढ़ लेना। ये दो हैं इंपॉर्टेंट इसमें, एक जे है और एक आपका जे है, ठीक है। जे ले परस पाकर तुम्हें एक ही है जे, सॉरी, है ना। इसमें क्या है, पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक की है, दंतवृत्ति मुस्कान कविता से लिए गए, इसकी रचयिता या इसके कवि कौन है, नागार्जुन है, ठीक। और इसमें एक और है, और उसकी और उसकी आवाज़ में जो एक हिचक साफ सुनाई देती है या अपने स्वर को ऊंचा ना उठने की जो कोशिश है उसे विफलता नहीं, उसकी मनुष्यता समझ समझा जाना चाहिए। जी तो हो गए। अब आते हैं आपका इसी में से काव्यखंड पर आधारित महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर। तो इनमें से जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैं सारे आपको बताते जा रहा हूँ, आप एक बार पढ़ते जाना, ठीक है। क्वेश्चन है, गोपियों द्वारा उद्धव को भगवान कहने में क्या व्यंग्य निहित है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप याद कर लेना। एक जे है, उद्धव के व्यवहार की तुलना किन किन से की गई है। नेक्स्ट है, मर्यादा ना लही के माध्यम से कौन सी मर्यादा ना रहने की बात की जा रही है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं ध्यान से बताते जा रहा हूँ, आप इनको एक भी नहीं छोड़ोगे, ठीक है, सबको बढ़िया से पढ़ते जाओगे। क्वेश्चन है, कृष्ण के प्रति अपने अनन्य प्रेम को गोपियों ने किस प्रकार अभिव्यक्त किया, ये दे रखा है आंसर सबका, ठीक है। क्वेश्चन है, गोपियों के अनुसार राजा का धर्म क्या होना चाहिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और फिर आता है आपका इधर, अब पर, राम परशुराम संवाद है, राम लक्ष्मण परशुराम संवाद, इसमें से देखिए तेईस में जो पूछा भी गया था, परशुराम के क्रोध करने पर लक्ष्मण ने धनुष टूट जाने के लिए कौन कौन से तर्क दिए, ठीक। एक तो जे है, और फिर आपका जे है, लक्ष्मण ने वीर योद्धा की क्या क्या विशेषताएं बताई, बाईस में पूछा गया है, ठीक है। और आगे देखें, अगला है, राम लक्ष्मण परशुराम संवाद में व्यंग का अनूठा सौंदर्य उदाहरण के साथ लिखिए, एक जे है, ठीक है। अब आत्मकथा वाले पार्ट में से कौन कौन से इंपॉर्टेंट आते हैं, कभी आत्मकथा लिखने से क्यों बचना चाहता है, है ना। और फिर आपका दो आ जाएगा, आत्मकथा सुनाने के संदर्भ में अभी भी अभी समय भी नहीं है, ऐसा कभी ऐसा क्यों कहा जाता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट, सबसे बेहतरीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्मृति को पाथेय बनाने से कवि का क्या आशा है, मोस्ट है, इसको तो लिख लो आप, ये आएगा, क्लियर है, ठीक है। और एक क्वेश्चन और है, आत्मकथा कविता के माध्यम से प्रसाद जी के व्यक्तित्व की जो झलक मिलती है उसे अपने शब्दों में लिखिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको पढ़ लेना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कवि निराला बादल से फुहार रिमझिम या बरसने के स्थान पर गरजने के लिए क्यों कहता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
इसका आंसर ये है, ठीक है। फिर आता है कवि का शीर्षक उत्साह क्यों रखा गया, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक जे तेईस में भी पूछा गया है जी, ठीक है, इस बार भी रिपीट हो सकता है। और ये कविता में बादल किन किन अर्थों की ओर संकेत करता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। अब अट नहीं रही है में से कौन कौन से, फागुन में ऐसा क्या होता है जो बाकी ऋतुओं में से भिन्न है, बहुत ज़्यादा मोस्ट क्वेश्चन है, है ना। और फिर आता है होली के आसपास प्रकृति में जो परिवर्तन दिखाई देते हैं उन्हें लिखिए, बिल्कुल सही है, बसंत ऋतु आ जाती है तो बहुत सारे परिवर्तन दिखते हैं, ठीक है। अब आता है आपका बच्चे की दंतरित मुस्कान का कवि के मन पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो देखिए इसका आंसर ये दे रखा है, ठीक है, आप इसको पढ़ लीजिए। एक है बच्चे की मुस्कान और बड़े की व्यक्ति की मुस्कान में क्या अंतर है, तो जी कुछ पॉइंट है आपको पढ़ लेना है, ठीक है। अब आता है अपन फसल वाला पार्ट, तो फसल में से कवि के अनुसार फसल क्या है, ठीक है। और एक जे है, एक जे है फसल को हाथों के स्पर्श, फसल को हाथों के स्पर्श की गर्मा और महिमा कहकर कवि क्या व्यक्त करना चाहता है, ठीक है। एक क्वेश्चन ये मिट्टी के गुणधर्म को आप किस तरह परिभाषित करेंगे, ठीक है। और इसमें जे संगतकार वाले पाठ में से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक दो क्वेश्चन इसमें भी इंपॉर्टेंट है। संगतकार के माध्यम जे आपका देखिए तेईस में पूछा भी गया, ठीक है। संगतकार के माध्यम से कवि किस प्रकार के व्यक्तियों की ओर संकेत करना चाहता है। दूसरा है संगतकार किन किन रूपों में मुख्य गायक गायिकाओं की मदद करते हैं। और अगला क्वेश्चन आपका जो है सफलता के परम शिखर पर पहुंचने के दौरान यदि व्यक्ति लड़खड़ाता है तब उसे सहयोग किस तरह संभालते हैं, ठीक है। तो ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। अब आते हैं अपने इधर से वस्तुनिष्ठ प्रश्न, यानी कि जो हमने पाठ पढ़े उनमें से बनने वाले बहुविकल्पीय प्रश्न। तो ये आपके प्रश्न दे रखे हैं, आप इनको पढ़ते जाइए, मैं आपको इस तरीके से बताते जा रहा हूँ, आप इनको पढ़ते जाइए, ठीक है। पढ़ के नहीं बताऊंगा पूरा। एक जे बाईस में पूछा गया था, ठीक है, देखिए ये दे रखा है, देखिए जे ग्यारहवें नंबर से टोटल अठारह है और सभी अठारह के अठारह के आंसर जे दे रखे हैं, ठीक है। अब आते हैं रिक्त स्थान, तो रिक्त स्थान आप पढ़ लीजिए, इनमें से पूछे जाते हैं इसलिए, ठीक है। और जे रिक्त स्थान के सभी के आंसर दे रखे हैं। अब आते हैं आपके सत्य तो जो सत्य सत्य हैं सबके, ठीक है, और जो इनके सभी के आंसर दे रखे हैं। एक जो पूछा भी गया था, मुख्य गायक के स्वर चट्टान जैसे भारी और गंभीर थे, बिल्कुल सही है, ठीक है। अब आते हैं ये जोड़ी, तो आप एक बार इनको पढ़ते जाना, है ना, पूछ लेते हैं तो हमारे गलत नहीं होना चाहिए। ये तीनों प्रकार की जोड़ी दे रखी है, इनके आंसर जे हैं, इनके आंसर जे हैं और इनके आंसर जे हैं। एक वाक्य में भी उत्तर में आपसे पूछा गया था, देखिए एक तो बाईस में जे वाला पूछा गया, जे बाईस में पूछा गया, जे तेईस में पूछा गया। तेईस में क्या पूछा गया, कवि निराला ने बादलों की तुलना किससे की है, जे आंसर सबके जे दे रखे हैं, ठीक है। नौवे का आंसर जे है बसंत से, बसंत की, ठीक, ओके। अब आगे नेक्स्ट टॉपिक देखें।
देखिए दोस्तों, इसमें से हमने सारे चीज़ें पढ़ ली हैं, जे जे पढ़ ली है हमने, देखिए ध्यान से, राम लक्ष्मण परशुराम संवाद अटनी रे, सब चीज़ें पढ़ ली हमने। अब हमारा क्या आता है, फसल हमने पढ़ ली है, संगतकार कवि परिचय हमने पढ़ लिया, भाव प्रसंग ये सब पढ़ लिए हमने, ठीक है, बोध तथा भाव विषय वस्तु पर आधारित प्रश्न पढ़ लिए हमने। अब बचा क्या हमारे पास, ये चीज़ बची है, पद्य साहित्य का इतिहास एवं काल विभाजन, रीतिकाल, आधुनिक काल, प्रयोगवाद, प्रगतिवाद और नई कविता। इनमें से क्या पढ़ना है वो और मैं आपको बता दे रहा हूँ। इनमें से देखिए ध्यान से, हिंदी पद्य साहित्य का इतिहास एवं काल विभाजन, रीतिकाल एवं आधुनिक काल। सबसे पहला तो आपको ये थोड़ा सा काल विभाजन याद कर लेना है कि कौन सा काल कहाँ से तक चलता है। सबसे पहला काल आता है इसमें आदिकाल, जिसको हम वीरगाथा काल कहते हैं, उन्नीस नौ सौ तेईस ईस्वी से तेरह सौ अठारह ईस्वी तक चलता है। दूसरा आता है भक्तिकाल, पूर्व मध्यकाल जिसे अपन कहते हैं, इस सन तेरह सौ अठारह से सोलह सौ तैंतालीस ईस्वी तक चलता है। इसी टाइम तुलसीदास जी वगैरह थे, ठीक है, सूरदास जी। अब आता है रीतिकाल, उत्तर मध्यकाल, यानी कि सन सोलह सौ तैंतालीस से अठारह सौ तैंतालीस तक ये चलता है। फिर आता है आधुनिक काल, अठारह सौ तैंतालीस से निरंतर अभी गतिमान है, ठीक है। अब इसमें से ये आपको पढ़ लेना है। अब आते हैं अपने क्वेश्चन। तो रीतिकाल को सिंगर काल का, सिंगर काल नाम क्यों दिया गया, इंपॉर्टेंट है। रीतिकाल की काव्यगत काव्य की प्रमुख प्रवृत्तियां या कहें तो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तेईस में ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था, इसके जी कुछ आंसर दे रखे हैं, ठीक है, इनको आप पढ़ लीजिए। अब आपसे क्वेश्चन इस तरीके से पूछ लिया जाता है कि रीतिकाल के चार कवियों के नाम तथा उनकी रचनाओं के नाम बता दीजिए। तो आपको जो कवि दे रखे हैं और इनकी जो रचना याद करना है, ठीक है। क्वेश्चन आता है रीतिकाल की देन पर संक्षिप्त प्रकाश डालिए, यार हिंदी साहित्य को रीतिकाल का प्रदेय क्या प्रदेय है, है ना। तो ये आपको इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पढ़ लेना है। अब आता है जे वाला तेईस में, देखिए जो पूछा भी गया है, प्रगतिवादी काव्य की प्रमुख विशेषताएं लिखिए। आपको विशेषताएं जरूर पढ़ना है, ध्यान रखना, हर काल की आपको विशेषताएं पढ़नी है, आधुनिक काल की विशेषताएं, रीति काल की, भक्ति काल की, है ना, ये सारी विशेषताएं आपको जरूर पढ़ना है। तो देखिए ये आपको विशेषताएं दे रखी हैं और ये आपको इनकी। अब आते चार प्रगतिवादी कवि और उनकी रचना के नाम, तो ये प्रगतिवादी कवि, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, इधर आता है नई कविता की प्रमुख विशेषताएं, जी इंपॉर्टेंट है, जी क्वेश्चन आएगा याद रख लेना, ठीक है, तो इनको आप पढ़ लेना। और फिर नई कविता के कुछ कवियों के नाम है, तो ये कवियों के नाम दे रखे हैं, इनकी ये रचना दे रखी है, जी आपको पढ़ लेना है। अब आता है वर्तमान हिंदी काव्य की दो विशेषताएं लिखिए, तो ये विशेषताएं, ठीक है, इनको आपको पढ़ना है। अब आगे बढ़ें, अब आते हैं इनकी वस्तुनिष्ठ प्रश्न महत्वपूर्ण, जी आपको बिल्कुल पढ़ना है क्योंकि ओटी लगभग यहीं से बनती है, ठीक है। तो ये देखिए ये सारी इंपॉर्टेंट ओटी दे रखी हैं, इन प्रश्नों से जो जो ओटी बनती हैं, एक एक विकल्प वाले, खाली स्थान वाले जो भी बनते हैं वो आपको यहाँ दे रखे हैं।
एक पूछा गया था रीति काल के कवि थे, तो रीति काल के कवि इनमें से कौन थे, है ना। तो आपको इस तरीके से आंसर लिखना है, ठीक है। चार का आंसर आपका जे वाला है, काव्यभूषण रीति काल के कवि थे, ठीक है। तो ये आप सब पढ़ते चलोगे, ये ध्यान रखना। ये दस बहु महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न है और ये दसों के आंसर दे रखे हैं। अब आते हैं रिक्त स्थान, तो ये रिक्त स्थान दे रखे हैं पूरे, इनके सभी के आंसर आपके सामने हैं, ठीक है। सत्य सत्य है, तो आपको देखिए ये पहला सत्य सत्य है और ये इधर आते हैं और सभी के आंसर आपके सामने जी है। <clears throat> अब आते हैं सही जोड़ी बनाइए, तो सही जोड़ी आपको पढ़ लेना है, एक शब्द में उत्तर, ठीक है। चलिए तो देखिए दोस्तों जी हमारा यानी कि क्षितिज भाग टू काव्यखंड समाप्त हो गया है। सत्रह नंबर का हमने पूरा कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। अब कारण क्या है कि ये थोड़ा बड़ा टॉपिक था तो इसमें टाइम ज़्यादा लगा है, हम लगभग बीस मिनट के आसपास पहुंच रहे हैं। तो जी अब दो बचे हैं, एक तो आपका जे बचा है काव्यबोध और एक बचा है आपका क्षितिज भाग टू, जी मैं नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करवा दूंगा। कोशिश करूंगा कम से कम आज के आज इसको करवा दूं ताकि आप पेपर तक अच्छे से इनको तैयार कर लें। और अगर यहाँ तक आपको अच्छा लगा है, वीडियो समझ में आ गई है, है ना, आपको क्वेश्चन समझ में आ रहा है कि मुझे क्या पढ़ना है। देखिए सबसे मेन काम क्या होता है कि पेपर के टाइम पर हमको सारी चीज़ें नहीं पढ़नी होती हैं, जो आना है वही पढ़ना होता है। और हाँ, अगर आपने अभी तक कुछ नहीं किया है तो मेरी ये वीडियो देख लेना, आप आराम से पास हो जाओगे, ठीक है। और हाँ, इसको लाइक कर देना, अपने दोस्तों को शेयर भी कर देना और सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। धन्यवाद।